राधे राधे दोस्तों। दोस्तों आज मैं कान्हा जी के फ्रॉक बनाने जा रही हूँ। बहुत सुंदर ये फ्रॉक है। ये डिज़ाइन मैं क्रोशिया से बनाऊंगी, दो कलर में बनाऊंगी। तो चलिए शुरू करती हूँ कान्हा जी का फ्रॉक। फ्रॉक बनाने के लिए पहले क्रोशिया के लिए धागे को उंगली में लपेट लेते हैं, उसके बाद चेन बनाएंगे। आपके पास कान्हा जी का जिस साइज का मूर्ति है उस अनुसार आप फंदे डालिएगा, बड़ा छोटा जैसा भी आपके पास कान्हा जी है उसी अनुसार आप फंदे डालकर ये डिज़ाइन बनाइएगा। पहले चेन डाल लेते हैं, उसके बाद इसमें डिज़ाइन शुरू करेंगे। ऐसे चेन डालना है, ज़्यादा ढीला नहीं करना है, ज़्यादा टाइट भी नहीं रखना है। ऐसे बुनते हुए आपके कान्हा जी के गले के साइज का आपको माप कर ऐसा चेन बनाना है। ये देखिए, ऐसे करके आप माप लीजिए कि उनके ऊपर से ऐसे आप पहना सकें। और अब यहाँ पर ये जो मेरा फंदा है, ऐसे इस साइड का ये छोर, इसको ऐसे हाथ में ले लेना है और इस छोर को भी यहीं पर ऐसे ज्वाइंट कर लेना है। ऐसे इसको ज्वाइंट कर लेना है ऐसे। ये देखिए, ये गोल हो गया, ये गले का साइज का हो गया। अब यहाँ से डिज़ाइन शुरू करेंगे। डिज़ाइन शुरू करने के लिए फंदे को थोड़ा लंबा करके यहीं से डिज़ाइन शुरू करेंगे। इस फंदे में ऐसे डालेंगे और इसको बुन लेंगे। एक, दो, तीन, ये तीन फंदा हो गया। एक चेन डालूंगी इसमें और इसी में फिर एक बार और बनाऊंगी। एक, दो, तीन, ये तीन फंदे हो गया।
ये तीन फंदे हो गया, यहाँ पर एक चेन डाल दूंगी, फंदे को ऐसे क्रोशिया पर लेकर। अब इसके देखेंगे कि कितना साइज में ये आ रहा है ये वाला डिजाइन, तो यहाँ तक आ रहा है, तो फिर यहाँ पर पांच फंदे के बाद इसमें डालेंगे, इसमें डालकर फिर छः फंदे बुनेंगे। जैसे ये बुने हैं सेम वैसे ही छः फंदे यहाँ पर बनाएंगे। तो आगे बनाकर कंप्लीट करते हैं। ये देखिए मैं इधर से बुनते हुए आ गई हूँ। अब यहाँ पर आई हूँ तो ये वाला जो फंदा है यहाँ पर ऐसे ज्वाइंट कर दूँगी, इस दोनों साइड से इसको ऐसे ज्वाइंट कर दूँगी। ये देखिए ये गले का भाग है, ये नीचे का भाग हो गया, आगे और पीछे दोनों साइड का एक ही जैसा है। अब यहाँ पर देखिए फंदे को थोड़ा लंबा कर लेंगे और जो ये बीच वाला भाग है इसी में बुनेंगे, इसी में सेम साइज का ही अभी बनाएंगे। जैसे छः फंदों का बुने हैं वैसे ही छः फंदों इसमें अभी बनाएंगे। सारे फंदे में छः छः फंदे बुनते हुए कंप्लीट कर लेते हैं। ये देखिए मेरा तीन लाइन कंप्लीट हो चुका है। ये ऊपर का पार्ट है, ऐसे आप इसमें मुड़ी डालिएगा और इधर से बाजू निकाल दीजिएगा। ये देखिए, और ये अब यहाँ से नीचे का घंघरा बनेगा इसमें फंदे को बढ़ाते हुए। अब यहाँ पर मुझे दूसरा कलर जोड़ना है। दूसरा कलर जोड़ने के लिए यहीं पर इसमें दूसरा कलर बुन लेती हूँ और वो जो कलर है उसको यहीं पर छोड़ दूँगी। ऐसे देखिए इसको यहाँ पर ऐसे बांध लेना है, ऐसे ऐसे इसको बुन लेते हैं। इसको बाद में काट कर बांध लेंगे। अब यहाँ पर एक और चेन देकर फंदे को थोड़ा लंबा करके इसी फंदे में बुनते हुए कंप्लीट करेंगे। अब यहाँ से फंदे को बढ़ाना शुरू करेंगे। ये देखिए एक, दो, तीन, चार, ये हो गया पाँच। यहाँ पर एक ज़्यादा दो फंदे ज़्यादा हो गया, यहाँ पर एक चेन डालूंगी और फिर दो फंदे ज़्यादा इसमें बनाऊंगी। एक, दो, तीन, चार, ये हो गया पाँच, ये पांच फंदे हो गया, एक चेन डाल दूंगी और सेम ऐसे ही इस दूसरे लाइन में भी बुनूंगी। इस डिजाइन में भी इसमें फिर छः छः फंदे बुनूंगी। अब ज़्यादा फंदे को बढ़ाना है, ऐसे ही बढ़ाते हुए ज़्यादा बुनते हुए सारे फंदे को, सारे घंघरे को कंप्लीट करते जाना है। जैसे ये बना है वैसे सारे डिजाइनों में बुनेंगे। जिस साइज़ का आपको घंघरा बनाना है उस साइज़ का कंप्लीट करते जाना है और यहाँ पर फंदे को बढ़ाते जाना है। और यहाँ पर अगर आपका फंदा टाइट हो रहा है तो यहाँ पर चेन बढ़ाते जाना है। ये देखिए मैं दोनों साइड से बुनते हुए यहाँ पर आ गई हूँ। अब यहाँ पर फंदे को ऐसे क्रोशिया पर लेकर अब ये जितने फंदे हैं सारे फंदे में बनाएंगे। यहाँ पर जितने फंदों में बनाते जाना है ऐसे। अब ये बीच में जो आ गई हूँ, बीच में यहाँ पर चार फंदे बनाएंगे फंदे को बढ़ाने के लिए। यहाँ पर ये दो फंदे हो गया, एक चेन डालकर फिर यहाँ पर दो फंदे बुनूंगी। दो फंदे बुनने के बाद अभी जितने फंदे इस साइड का है सारे फंदों में एक एक फंदा बुनते जाएंगे। सारे फंदों में ऐसे बुनेंगे। और यहाँ पर चार चेन बनाएंगे। ये देखिए ऐसा चेन बनाकर फिर इस फंदे में ऐसे डालेंगे। और यहाँ पर जैसे इसमें बनाई हूँ वैसे ही सेम अब सारे डिजाइनों में बनते जाएगा। ये देखिए जैसे इसमें बना सारे फंदों में एक एक बुनना है और यहाँ पर जब आना है तो चार फंदे बुनना है। सेम ऐसे ही इसमें बनाना है, इसमें बनाना है, सारों सारे फंदों में ऐसे ही बनाते जाना है। ये देखिए ये नीचे का घंघरा बनेगा और ये ऊपर का पार्ट है। ये देखिए मेरा इतना डिजाइन ये कंप्लीट हो चुका है। ऐसे ये घंघरा है। आपके पास जिस साइज़ का कान्हा जी है उस अनुसार आप उसी साइज़ का कान्हा जी का आप घंघरा तैयार कीजिए। मैं ये छोटा सा आपको पैटर्न बता रही हूँ। और ये जो लास्ट फंदा बचा है यहाँ पर इसको ऐसे करके बांध दूंगी और इसको यहाँ पर काट देना है। ये देखिए मेरा ये फ्रॉक बनकर तैयार हो गया। ऊपर का ये पार्ट है और ये नीचे का।
कितना सुंदर ये बनकर तैयार हुआ है। दोस्तों, आप मेरे चैनल पर नहीं हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा, कमेंट करके बताइएगा कि मेरा ये कान्हा जी का फ्रॉक आपको कैसा लगा। Thank you.